GPay का साउंड बॉक्स क्या फ्री है? और GPay का साउंड बॉक्स फ्री है तो कितना दिन के लिए फ्री है, और फ्री नहीं है तो कितना पैसा लेगा, किस तरफ से आप इसको यूज करेंगे, क्या क्या फीचर्स है इसके अंदर, पूरा डिटेल्स आज इस वीडियो में। नमस्कार, मेरा नाम है विकास और आप देख रहे हैं BIKASH TECH. चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, GPay का जो साउंड बॉक्स है फाइनली लॉन्च हो चुका है और ये मार्केट में अभी मिलना स्टार्ट हो चुका है। बहुत सारे लोगों का मन में एक सवाल आ रहा है, जो GPay का साउंड बॉक्स क्या प्लान के साथ आ रहा है, क्या क्या फैसिलिटी है इसके अंदर, किस तरफ से आप इसको यूज कर सकते हैं, इस सारे सवाल का आंसर मैं आज इस वीडियो में दूंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, पहले ही मैं आपको बता देता हूँ, ये जो स्पीकर देख रहे हैं ये फ्री नहीं है, आपको पेमेंट करके लेना पड़ेगा। और इसका जो पेमेंट चार्ज कितना है, मंथली रेंटल कितना है और मंथली रेंटल को कैसे आप फ्री कर सकते हैं, पूरा डिटेल्स इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए पहले इस स्पीकर को अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं स्पीकर देखने में कैसा है। तो चलिए मैं स्पीकर को ओपन कर लेता हूँ। ये है हमारा स्पीकर, इसके साथ एडोप्टर का केबल, इसके साथ और एक जो हैं ये देख सकते हैं, ये है एडोप्टर जो आपका स्पीकर को चार्ज करने के लिए हेल्प करेगा। तो चलिए इसको करते हैं साइड में। और इधर जो आपको सॉकेट दिया गया है टाइप सी टू यूएसबी, ये जाएगा आपका एडोप्टर में और ये जाएगा आपका स्पीकर में। तो अभी मैं आप लोगों को स्पीकर दिखा देता हूँ। जो स्पीकर आप देख रहे हैं ये है GPay का स्पीकर, घुमा के फिरा के आप लोगों को दिखा देता हूँ एक बार। इसके साथ आपको जो मिलता है और एक वो है क्यू आर कोड जो इस साइड में फिटिंग होगा। वो क्यू आर कोड भी मैं आप लोगों को अभी दिखाता हूँ। दोस्तों, इस तरफ का एक क्यू आर कोड आपको मिलने वाला है जो आपका बॉक्स के साइड में लगाना पड़ेगा। मैं आपको दिखाऊंगा। तो कुछ ये जो साइड में सॉकेट देख रहे हैं, आपको इस तरफ का सीधा करके आपको इसके अंदर लगाना है। थोड़ा सा जोड़ में पेस्ट करके आपको ये लगाना पड़ेगा। ये देखिए लग चुके हैं। तो इसी तरफ से ये लग के आपको इस तरफ से बैठे रहते हैं। तो आप इस तरफ से स्पीकर को यूज कर सकते हैं। अभी दोस्तों मैं आप लोगों को बात करूंगा तो इसका साइड में देखिए एक सपोर्ट का नंबर दिया हुआ है ट्वेंटी फोर इंटू सेवन, जिसमें आप कॉल करके स्पीकर रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो आप इस पर कॉन्टैक्ट करके हेल्प ले सकते हैं। अभी चलिए इस स्पीकर के बारे में थोड़ा सा डिटेल्स जान लेते हैं। स्पीकर को ऑन कैसे करते हैं, क्या क्या फीचर्स है इसके अंदर, पूरा डिटेल्स जानेंगे। पहले ये जो स्पीकर का जो क्यू आर कोड है वो हम खोल लेते हैं। पहले मैं आपको बताऊंगा, ये जो SoundPod देख रहे हैं, इस SoundPod के अंदर इधर स्पीकर है, इधर इंडिकेटर है, इधर रीसेट करने के लिए एक छोटा सा स्विच है जो अंदर है। इसके बाद मैं इस साइड में बताऊंगा तो इधर जो है क्यू आर कोड लगता है आपका। इसके बाद इस साइड में जो होता है ये चार्जर का जो टाइप सी सॉकेट है ये कनेक्ट होता है। इसके बाद इधर जो लगा हुआ है ये सिम लगा हुआ है। नॉर्मली ये जो सिम लगा हुआ है एयरटेल का है, आपका जियो और वोडाफोन भी हो सकता है। इसके बाद मैं आप लोगों को बताऊंगा तो ऊपर में एक GPay का स्टिकर लगा हुआ है, इधर डिस्प्ले है और इस साइड में टोटल मिला के आपको चार बटन मिलता है, जो चार बटन से आपका पूरा स्पीकर आप कंट्रोल कर सकते हैं। पहले मैं आपको बताऊंगा तो ये जो स्विच देख रहे हैं ये पावर ऑन ऑफ करने के लिए है, इसके बाद वॉल्यूम अप डाउन करने के लिए है। ये जो स्विच है इस ट्रांजेक्शन को रिपीट कर सकते हैं। ये जो स्पीकर देख रहे हैं इस स्पीकर में जो खासियत बात है, आपको डिस्प्ले मिलता है, इसके साथ ट्रांजेक्शन लास्ट थ्री ट्रांजेक्शन को आप चेक कर सकते हैं। मान लीजिए कोई कस्टमर आपको पेमेंट करके चला गया है, वो याद नहीं है, अब लास्ट थ्री कस्टमर को आप चेक कर सकते हैं इस स्विच के दौरान। अभी मैं आप लोगों को इसको ऑन करके दिखाऊंगा।
Welcome to SoundPod by Google Pay.
ये अभी ऑन हो चुका है, अभी देख सकते हैं इसके अंदर एक लाइट ब्लिंकिंग कर रहा है जो ग्रीन कलर पे।
Network connected.
अभी नेटवर्क कनेक्टेड हो चुका है इसलिए ये ब्लिंकिंग करना बंद हो चुका है। इस जो लाइट का जो काम है, ये जो ग्रीन कलर का जलता है ये मिडिल में, ये नेटवर्क जब कनेक्ट नहीं होता है तो ये ब्लिंकिंग करता है। जब नेटवर्क कनेक्ट रहता है ये ब्लिंकिंग नहीं करता है। तो इससे आपको देखना पड़ेगा जो नेटवर्क कनेक्टेड है कि नहीं। और इस साइड में जो लाइट है, ये लाइट जब आप कोई भी एडोप्टर दे के चार्ज कर रहे हैं आपका स्पीकर को, तब ये वाला लाइट जलता है। मैं आप लोगों को अभी दिखाता हूँ चार्ज में लगा के जो ये लाइट जलता है। देखिए ये अभी देखिए ये लाइट जलना स्टार्ट हो चुका है। इसके बाद और एक टाइम लाइट जलता है जो इस साइड में है, ये रेड कलर में है, ये तब जलेगा मान लीजिए आपका स्पीकर पे चार्ज नहीं है, एकदम चार्ज नहीं है, इसके बाद आपका स्पीकर सॉफ्टवेयर अपडेट कर रहा है, तो दोनों टाइम पे ये चलता है। स्पीकर में चार्ज जब नहीं रहेगा तब आपको ये रेड वाला लास्ट में जो लाइट है ये जलता है, आपको बताते हैं सॉफ्टवेयर अपडेट चल रहा है, नहीं तो इसके अंदर चार्ज नहीं है, चार्ज में लगाने के लिए ये लाइट जलेगा। जब चार्ज सही रहेगा तो ये लाइट नहीं जलेगा। आप किसी भी कारण से आपका स्पीकर को रीसेट करना चाहते हैं तो इसके अंदर छोटा सा स्विच है, कोई भी छोटा पिन लेके इसके अंदर थर्टी सेकंड पेस्ट करके रखेंगे तो ये स्पीकर जो है आपका रीसेट हो जाएगा। इसके बाद मैं आप लोगों को बताऊंगा कोई भी कारण से आपका सिम सपोर्ट नहीं ले रहा है तो इसके अंदर जो सिम कार्ड है इस सिम कार्ड को खोल लीजिएगा। खोल के आप इस सिम को एक बार थोड़ा सा फ्रेश करके क्लियर कर लीजिए, उसके बाद आप लगाएंगे तो ये जो है प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाते हैं। दोस्तों इसके बाद मैं आपको बताऊंगा ये जो स्पीकर है इसका कैसे आप चार्ज देख ले सकते हैं। इसको कुछ टाइम पेस्ट करके रखना पड़ेगा। इसके बाद इस लाइट आ जाएगा, ये जो देखिए ग्रीन कलर का लाइट आ रहा है, तो कुछ टाइम लगेगा ये ऑन होने में। ये अभी ऑन हो चुका है,
Welcome to SoundPod by Google Pay. Network connected.
Network connect हो चुका है। इसके अंदर कितना अभी टावर है, इसके साथ वॉल्यूम कितना है, इसके साथ चार्ज कितना है ये दिखा रहा है। ये देखिए कितना चार्ज है ये भी दिखा रहा है। इसके बाद जो लास्ट ट्रांजेक्शन है वो भी दिखाता है, इस साइड में पेश करेंगे तो अभी देखिए
Last transaction is zero rupees.
इसमें कोई भी हमने एक्टिवेट नहीं करके रखे हैं तो इसलिए ये जीरो रुपीज़ बता रहे हैं। आप इसको दो बार पेश करेंगे,
Last three transactions are zero rupees, zero rupees, Zero rupees.
Last three transaction zero zero करके बता दिया क्योंकि इसके अंदर कोई हमने पेमेंट नहीं लिए हैं। अभी वॉल्यूम बढ़ाने के लिए ये जो स्विच है, ये स्विच प्रेस करेंगे तो वॉल्यूम आपका फुल हो जाएगा।
Maximum volume.
ये मैक्सिमम वॉल्यूम में आ चुके हैं। अभी मैं आप लोगों को सुनाता हूँ मैक्सिमम वॉल्यूम कितना है।
Last transaction is zero rupees.
शायद आप लोगों को समझ में आ चुका है जो इसका साउंड क्वालिटी कैसा है। इसके बाद मैं आप लोगों को बताऊंगा ये जो स्पीकर है देखने में बहुत बढ़िया लगता है और इसका जो प्लान प्लान के बारे में बताता हूँ। दोस्तों ये जो स्पीकर देख रहे हैं, ये स्पीकर आप फ्री में तो पहले बताया हूँ नहीं ले सकते हैं। इसके लिए एक वन टाइम प्लान है, इसके साथ एक मंथली प्लान है। वन टाइम प्लान है जो पंद्रह सौ रुपये यानी फिफ्टीन हंड्रेड जो वन टाइम प्लान है, यानी एक साल का प्लान है। वन टाइम मतलब एक साल का प्लान है। एक साल में आपको एक स्पीकर मिल जाएगा, उसके साथ कोई रेंटल देने का कोई जरूरत नहीं है, आप इसको ले सकते हैं एक साल के लिए बिल्कुल फ्री। स्पीकर भी मिल जाएगा और कोई पेमेंट करने का जरूरत नहीं है पर मंथ पंद्रह सौ रुपया में। इसके बाद चाहते हैं मंथली बेसिस में लेने के लिए, मंथली बेसिस में लेने के लिए आपको जो पे करना पड़ेगा four ninety nine plus monthly plan यानी एक सौ पच्चीस रुपया, one hundred fifty two rupees per month करके आपको पेमेंट करना पड़ेगा। पहले स्पीकर लेने के लिए फोर नाइन्टी नाइन पे करना पड़ेगा, उसके बाद एक सौ पच्चीस रुपीस करके पे करना पड़ेगा हर महीना रेंटल के अनुसार। गूगल पे जो काटता है वो एक दिन में पाँच रुपया करके काटता है ट्वेंटी फाइव डे तक। पर डे आप आपके पास से फाइव रुपीज़ करके काट लेगा, एक साथ में नहीं काटता है, पर डे फाइव रुपीज़ करके काटता है। जो काटता है वो आपका गूगल पे बिजनेस में जो रहेगा वही से आपका कटेगा, जो बैलेंस आप लेते हैं उधर से ही कटेगा। और एक चीज, जब आप स्पीकर बिठा रहे हैं, स्पीकर बिठाने के टाइम पे एक चीज ध्यान में रखिए, जिसका इंस्टेंट सेटलमेंट है वो इंस्टेंट सेटलमेंट ऑप्शन नहीं रहेगा, डेली सेटलमेंट में कन्वर्ट हो जाएगा। बट आपको गूगल पे फैसिलिटी देता है, आप जब चाहे तब सेटल now option पे क्लिक करके आपका बैलेंस को सेटल कर सकते हैं। इसके बाद मैं आपको बताऊंगा तो ये जो रेंटल लगता है जो एक सौ पच्चीस रुपया हर महीना करके कटेगा, तो वो फ्री कैसे करें। फ्री करने के लिए फोर हंड्रेड पेमेंट आपको एक महीना के अंदर लेना पड़ेगा। एक रुपया करके आप फोर हंड्रेड पेमेंट ले लेंगे तब भी चलेगा। एक कस्टमर थर्टी टाइम पेमेंट करेगा तो उसका काउंटिंग होगा, थर्टी टाइम से ज्यादा पेमेंट काउंटिंग नहीं होगा। यानी तीस बार कस्टमर पेमेंट किया तो वो काउंटिंग ले लेगा। एक कस्टमर एक मंथ के अंदर तीस बार तक पेमेंट कर सकता है जो काउंटिंग हो जाएगा। तीस बार से ज्यादा करेगा तो ये काउंटिंग नहीं लेगा। एक कस्टमर एक रुपया करके पेमेंट करेगा तो चलेगा, एक रुपया, पांच रुपया, दस रुपया जो भी करके पेमेंट करेगा तो चलेगा। आपको चार सौ पेमेंट करना है। चार सौ पेमेंट करने से आपका कैशबैक सेक्शन में मंथ के एंड में आपको कैशबैक मिल जाएगा एक सौ पच्चीस रुपया जब चार सौ पेमेंट कर लेंगे। उसके बाद जो पंद्रह सौ रुपया का प्लान लिए उनको भी एक सौ पच्चीस रुपया करके कैशबैक मिल जाएगा जब आप जिस महीना चार सौ पेमेंट कंप्लीट कर लेंगे, यानी चार सौ चार सौ पेमेंट मतलब चार सौ ट्रांजेक्शन करेंगे, चार सौ रुपया नहीं, चार सौ ट्रांजेक्शन करेंगे। चार सौ ट्रांजेक्शन आपका जब कंप्लीट हो जाएगा तब आपको एक सौ पच्चीस रुपया अगेन आपका कैशबैक सेक्शन पे मिल जाएगा। हर महीना आप चार सौ करके कंप्लीट करेंगे तो हर महीना आपको एक सौ पच्चीस करके कैशबैक मिल जाएगा। तो यही है इसका फैसिलिटी जो गूगल पे ने लॉन्च किया है। और इसके अंदर मैं आपको बताऊंगा तो सिक्स मंथ का वारंटी मिलता है। सिक्स मंथ के अंदर कोई भी स्पीकर डिस्टर्ब हो जाते हैं तो आपको कंपनी रिप्लेस करके अगेन देगा। और ये जो स्पीकर आप लेना चाहते हैं, आपका गूगल पे बिजनेस ऐप पे शायद दिखा रहा है ऑर्डर your speaker, आप उधर से ऑर्डर कर सकते हैं। कुरियर के थ्रू आपका घर में पहुंचा दिया जाएगा, नहीं तो उधर आपका नियरेस्ट जो एजेंट है, एजेंट के साथ कॉन्टैक्ट करके आपको वो स्पीकर दिया जाएगा। वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अच्छा रहिए। और कोई भी सवाल आपका है कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हैं। नमस्ते।